कर देंगे। चलिए सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो आज का सेशन हम vocabulary के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। पहला वर्ड है अर्नेस्टली। अर्नेस्टली वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप पूरी सिंसियरिटी के साथ उस काम को करने जा रहे हो, आप पूरे डिसिप्लिन के साथ उस काम को करोगे, पूरी ईमानदारी के साथ उस काम को करोगे। That means earnestly, ईमानदारी से। अब पार्ट ऑफ स्पीच अगर हम देखते हैं तो ये देखो एडजेक्टिव है। अर्नेस्ट क्या होता है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगता है तो पार्ट ऑफ स्पीच बन जाता है एडवर्ब। तो ये क्या है? एडवर्ब। तो विथ सिंसियर, आप बहुत सिंसियरिटी के साथ उस काम को करोगे। इंटेंस, इंटेंस मीन्स बहुत ज्यादा। कन्विक्शन का मीनिंग क्या होता है? बहुत ज्यादा दृढ़ विश्वास के साथ। कन्विक्शन मीन्स बिलीफ के साथ। तो अगर आप किसी काम को बहुत ज्यादा सीरियसली कर रहे हो, सिंसियरली कर रहे हो, पैशनेटली कर रहे हो, मीन्स आप उस काम को अर्नेस्टली कर रहे हो। एंटोनिम्स इनडिफरेंटली, फर्क ही नहीं पड़ता। इनडिफरेंट हो जाना मतलब एपेथेटिक हो जाना। इनडिफरेंट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? एपेथेटिक हो जाना। एपेथेटिक का मतलब क्या है? कोई फर्क नहीं पड़ता, नो फीलिंग्स एट ऑल, कोई भी फीलिंग्स नहीं है। रूट वर्ड इसमें क्या है? पैथोस। पैथोस रूट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? फीलिंग्स। और ए लग गया मींस नो। एम्पैथी सिंपैथी मैंने आपको बहुत बार बताया है। एम्पैथी क्या होता है? सामने वाले की जब आप फीलिंग्स को फील कर पाते हो उसको क्या बोलते हो? एम्पैथी। सिंपैथी क्या होता है? जब आपको सामने वाले को लेके दया आती है, that is what sympathy. Sympathy क्या होता है? मर्सी, दया। Then antipathy, antipathy क्या होता है? जब आपको सामने वाले को लेके क्या आती है, मन में दुश्मनी वाली फीलिंग आती है, वो आपका क्या होता है? एंटीपैथी, दुश्मनी की फीलिंग्स। फिर एक टेलीपैथी होता है। टेलीपैथी क्या होता है? जब आप सामने वाले की फीलिंग्स को फील कर पा रहे हो, आपको पता चल रहा है कि सामने वाले को क्या हो रहा है, आपने उससे कोई बात नहीं करी, कोई कम्युनिकेशन नहीं हुआ, ना उसको देखा, ना उसे फोन किया, कुछ भी नहीं हुआ, फिर भी आप सामने वाले की फीलिंग्स को फील कर पा रहे हो, तो that is what telepathy. सब में रूट वर्ड क्या है? पैथोस। पैथोस का मीनिंग क्या होता है? फीलिंग। चलो, तो स्टूडेंट्स ने बहुत अर्नेस्टली, बहुत ईमानदारी से काम किया अपने साइंस प्रोजेक्ट्स में, किस चीज के लिए? कंपटीशन को जीतने के लिए। अगले वर्ड पे आते हैं बोल्स्टर करना। डबल स्टार मार्क कर लो, बहुत बार ये वर्ड एग्जाम में आ चुका है। आप किसी चीज को बोल्स्टर कर रहे हो मतलब आप उसको स्ट्रॉन्ग बना रहे हो, उसमें और ताकत डाल रहे हो, मतलब उस चीज को आप बोल्स्टर कर रहे हो। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब हो गया, तो सपोर्ट करना, स्ट्रेंथन करना, प्रॉप अप करना मीन्स और स्ट्रॉन्ग बना देना। सपोर्ट, स्ट्रेंथन, रीइंफोर्स कर देना, स्ट्रॉन्ग बना देना। एक और वर्ड लिख सकते हैं, फोर्टिफाई करना। फोर्टिफाई का मतलब क्या होता है? इसमें रूट वर्ड है फोर्ट। फोर्ट रूट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? स्ट्रॉन्ग। तो फोर्टिफाई करने का मतलब भी क्या हो गया? आप उस चीज को क्या कर रहे हो? स्ट्रॉन्ग बना रहे हो, स्ट्रेंथन कर रहे हो। जब स्ट्रेंथ की बात हो ही रही है तो एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड बहुत बार एग्जाम्स में आता भी है, उसको डबल स्टार मार्क करके लिखना, रोबस्ट। आप उसको रोबस्ट बना रहे हो मतलब स्ट्रॉन्ग बना रहे हो, तो रोबस्ट का मीनिंग क्या होता है? स्ट्रॉन्ग मीन्स ताकतवर।
एंटोनिम्स क्या हो गए? वीकन कर दिया, कमजोर कर दिया, अंडरमाइन कर दिया, उसकी वैल्यू कम कर दी, डिमिनिश कर दिया, उसको खत्म कर दिया। तो गवर्नमेंट का प्लान क्या है? गवर्नमेंट का प्लान है कि वो इकोनॉमी को और स्ट्रांग बनाएगी विद न्यू ट्रेड पॉलिसीज। नई नई ट्रेड की पॉलिसी से इकोनॉमी को क्या किया जाएगा? और भी ज्यादा स्ट्रांग बनाया जाएगा, ऐसा सरकार का प्लान है। स्लम्प, नीचे ऐसे ऊपर से ऐसे गिरते हुए नीचे जाना। स्टॉक मार्केट क्या कर गई? स्टॉक मार्केट में क्या आ गया? स्लम्प आ गया, मीन्स गिरावट आ गई। पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? ये शब्द आपका नाउन है। Just give me a second. किसी को मेरी छींक की आवाज सुनाई तो नहीं दी? हाँ, मैंने म्यूट कर दिया था। चलो आ जाते हैं स्लम्प पे। तो स्लम्प का मीनिंग क्या हो गया? स्लम्प का मीनिंग हो गया ऊपर से नीचे आ जाना, गिरावट आ जाना। पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? ये शब्द आपका नाउन की तरह यूज होता है। अभी सभी को ऑडिबल हो ना? तो सडन, सिवियर और प्रोलॉन्ग, प्रोलॉन्ग मीन्स लंबे टाइम तक, लंबे टाइम तक गिरावट आना प्राइस में, वैल्यू में या किसी भी चीज के अमाउंट में, उसको हम क्या बोलते हैं? Slump. Decline, decrease, drop. Antonyms क्या हो गए? बढ़ जाना, राइज करना, इंक्रीज करना, बूम करना। तो कंपनी ने एक गिरावट देखी, किस चीज में गिरावट देखी? सेल्स में, इकोनॉमिक रिसेशन के दौरान। तो रिसेशन के दौरान कंपनी में क्या हो गई? गिरावट आ गई। अच्छा, कुछ वर्ड्स करते हैं गिरावट और ऊपर आने के। एक वर्ड होता है प्लंज, एक वर्ड होता है प्लमेट। इन दोनों शब्दों का मीनिंग क्या होता है? नीचे आना, गिरना। तो प्लंज और प्लमेट दोनों का मीनिंग होता है नीचे आना, गिरना। फिर एक वर्ड होता है सोर, एक होता है सर्ज। इन दोनों का मतलब क्या होता है? इन दोनों का मतलब होता है ऊपर जाना या फिर क्या होना, या फिर इंक्रीज होना। अगला वर्ड है एग्जाकर्बेट। ये तो एग्जामिनर का फेवरेट वर्ड है, इसको देख के मुझे हमेशा सॉन्ग क्या याद आता है, दर्द दिलों के और बढ़ गए। दर्द दिलों के कम होने चाहिए थे लेकिन वो एग्जाकर्बेट हो गए। एग्जाकर्बेट का मतलब क्या है? जले पर नमक छिड़क दिया गया, कोई चीज खराब थी वो और खराब हो गई, मीन्स एग्जाकर्बेट हो गई। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब हो गया। किसी प्रॉब्लम को और खराब कर देना, वर्सन कर देना, एग्रावेट कर देना, इंटेंसिफाई कर देना और खराब कर देना। एंटोनिम्स एलिविएट कर दिया, सुधार ले आए, इंप्रूव कर दिया, रिड्यूस कर दिया। फिर बहुत सारे सिनोनिम्स आ जाते हैं जो बहुत बार एग्जाम्स में आते हैं। मिटिगेट कर दिया, मॉलिफाई कर दिया, प्लेकेट कर दिया, एसुएज कर दिया, एमेलियोरेट कर दिया, सूद कर दिया। इन सारे शब्दों का मीनिंग क्या है? आपको अच्छा फील करवा दिया, आपको रिलैक्स कर दिया। तो ये सारे के सारे क्या हो गए? एग्जाकर्बेट के एंटोनिम्स हो गए। एग्जाकर्बेट की कुछ इडियम्स भी है जो बहुत बार एग्जाम्स में आती हैं, इनको भी याद कर लीजिए। Turn the knife, turn the knife means दर्द को और बढ़ा दिया। किसी के ऊपर आपने चाकू थोपा हुआ है, उसके दर्द को और बढ़ा दिया, उस चाकू को और टर्न कर दिया। Then you have add insult to injury, किसी को चोट लगी थी उसकी बेइज्जती और कर दी, मतलब क्या किया आपने? उसके दर्दों को और बढ़ा दिया, उसको और दर्द दे दिया। फिर जो इजी वाले हैं जो आपको पता होंगे, apply salt in a wound, जले पर नमक छिड़क दिया। फिर उसके बाद ऐड फ्यूल टू फायर, आग में घी डाल दिया। फैन द फ्लेम्स, आग को और बढ़ावा दे दिया। तो ये सारे इजी वाले हैं, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है। Turn the knife and add insult to injury means दर्दों को और बढ़ा दिया। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है डिबिलिटेटिंग। तो कोई चीज जो आपको कमजोर बना दे, वो चीज क्या कर रही है? आपको डिबिलिटेट कर रही है। एक्शन की बात कर रहे हैं तो वर्ब हो गया। अब एक्चुअल में ये V one plus I N G है, तो इसको हम एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो this can be use as an adjective also. तो डिबिलिटेटिंग मीन्स कोई ऐसी चीज जो किसी को कमजोर बना दे, making someone very weak and infirm, कमजोर बना देने वाली चीज। सिनोनिम्स वीकनिंग, एग्जॉस्टिंग, ड्रेनिंग, सारी एनर्जी छीन लेने वाली चीज। अब एग्जॉस्टिंग वर्ड आया तो एक वर्ड बहुत बार एग्जाम में आता है, एंड that is enervating. इस वर्ड को डबल स्टार मार्क करके लिखिएगा। एनर्वेटिंग का मतलब क्या होता है? एनर्जी छीनने वाला। तो कोई चीज अगर एनर्वेटिंग है, इसका मतलब क्या है? वो क्या है? एग्जॉस्टिंग है, ड्रेनिंग है, वो आपकी सारी एनर्जी छीन लेगी अपनी तरफ। एंटोनिम स्ट्रेंथनिंग और स्ट्रेंथ करने वाला। इनविगरेटिंग में रूट वर्ड है विगर। विगर रूट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? एनर्जी। तो इनविगरेटिंग का मीनिंग क्या हो गया? एनर्जी देने वाली चीज, एनर्जाइजिंग एनर्जी देने वाली चीज। तो डिसीज ने बहुत कमजोर बना दिया, उसके फिजिकल इफेक्ट पे कमजोर बनाने वाला इफेक्ट था, मतलब वो फिजिकली बहुत कमजोर हो गई। रिडंडेंसीज, एक तो उसमें देखो री आ रहा है, री का मतलब होता है अगेन, वापस से। ये री वाले वर्ड्स ना बहुत बार एग्जाम्स में आते हैं एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन में। क्या दिया होता है एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन में? रिटर्न बैक लिखा होता है। रिटर्न बैक का मतलब क्या होता है? वापस जाना। गलत है ये, रिटर्न का ऑलरेडी मीनिंग होता है वापस जाना, तो इसके साथ बैक नहीं लगाते, क्योंकि री, री मीन्स अगेन। ऐसे बहुत बार बच्चे मुझे बोल देते हैं ma'am can you please repeat again, क्या मैम आप दोबारा दोहरा सकते हो? उस बच्चे को मैं क्या बोलती हूँ, बेटा रिपीट में ऑलरेडी री लिखा हुआ है अगेन, तो रिपीट के साथ अगेन मत लगा देना।
तो री मीन्स अगेन। चलो अब आते हैं रिडंडेंसी पे। रिडंडेंसी का मीनिंग क्या होता है? वो चीज अब एक्स्ट्रा है, आपको जरूरत नहीं है। आपके पास एक बॉटल है, एक बच्चे ने आपको दूसरी बॉटल और दे दी, तो वो क्या है? रिडंडेंट हो गई। रिडंडेंट मीन्स एक्स्ट्रा है, मेरे पास है ना ऑलरेडी, मुझे कोई जरूरत ही नहीं है उसकी। तो redundancies mean something that is extra and which is which you can not, which you don't want, ये जो आपको नहीं चाहिए, which can no longer be in use, जिसको आप यूज नहीं कर सकते। लास्ट में ए एन सी वाई लग रहा है, उसका प्लूरल फॉर्म है ये, तो पार्ट ऑफ स्पीच नाउन हो गया। The state of being और नॉट और नो लॉन्गर नीडेड और यूजफुल, कोई चीज जरूरी नहीं है। सरप्लस है, एक्स्ट्रा है, एक्सेस है, सुपरफ्लुइटी है, हद से ज्यादा है। एंटोनिम्स जरूरी है भाई, नेसेसिटी है, इसेंशियल है, रिक्वायरमेंट है। तो कंपनी ने बहुत सारी रिडंडेंसीज को इंट्रोड्यूस किया वर्कफोर्स में, जिससे कि कॉस्ट कम हो जाए। तो रिडंडेंसीज मीन्स बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें कंपनी ले आई। अगला वर्ड है कॉग्निजेंट, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, चार पांच स्टार मार्क कर लो, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। इसमें एक रूट वर्ड है कॉग्न। कॉग्न रूट वर्ड का मीनिंग होता है अवेयर होना, या फिर कह सकते हैं किसी चीज की नॉलेज होना, किसी चीज का ज्ञान होना। I am cognizant of the matter, मैं इस मैटर से कॉग्निजेंट हूँ। कॉग्निजेंट मीन्स मुझे पता है इस मैटर के बारे में, I am aware of it, मुझे इस मैटर की नॉलेज है। तो कॉग्निजेंट का मीनिंग क्या होना? किसी चीज की नॉलेज होना या किसी चीज को लेके अवेयर होना। लास्ट में ए एन टी लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव हो गया। तो आप अवेयर हो, कॉन्शियस हो, माइंडफुल हो, मतलब आपको उस मैटर के बारे में पता है। एंटोनिम्स अनअवेयर हो, नहीं पता है, इग्नोरेंट हो, ऑब्लिवियस पे भी चार पांच स्टार मार्क कर लो। ऑब्लिवियस हो मतलब नहीं पता उस मैटर के बारे में। इस वर्ड का नाउन फॉर्म बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है और इस वर्ड का नाउन फॉर्म है ऑब्लिवियन। ऑब्लिवियन का मीनिंग क्या होता है? It means, बहुत बार एग्जाम्स में आया, चार पांच स्टार मार्क कर लेना, अ स्टेट ऑफ इग्नोरेंस, मतलब आपको पता ही नहीं है वहां पे क्या हो रहा है, उस तरह की स्टेट को क्या बोलते हैं? Oblivion. What do we call it? We call it oblivion. उसका एडजेक्टिव फॉर्म ऑब्लिवियस। तो उसको पता था रिस्क का जो उस प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व है। She was, you know, she was aware of the risk, she was cognizant of the risk. अगले वर्ड पे आते हैं पीस मील। पीस से ही समझ में आ रहा है, पीस मीन्स टुकड़ा। तो कोई चीज पीस मील वे में कर रहे हो मतलब टुकड़े टुकड़ों में कर रहे हो, थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ रहे हो, पूरा एक साथ नहीं लेके चल रहे। तो टुकड़ों टुकड़ों में करने को क्या बोलते हैं? पीस मील अप्रोच बोलते हैं। पार्ट ऑफ स्पीच नाउन के बारे में ये वर्ड बता रहा है, एडजेक्टिव हो गया। तो unsystematic partial measures taken over a period of time, थोड़े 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 कदम आप उठा रहे हो। ग्रेजुअल, धीरे धीरे, स्टेप बाय स्टेप, फ्रैगमेंटेड टुकड़ों में। फ्रैग में भी रूट वर्ड है फ्रैग, और एक दूसरा रूट वर्ड होता है फ्रैक। इन दोनों का शब्द का मतलब क्या होता है? तोड़ना किसी चीज को, ब्रेक करना।
तो एंटोनिम्स क्या हो गए? Antonyms means whole, complete, entire, पूरा का पूरा। तो जो रेनोवेशंस थे, जो नयापन ला रहे थे पुराने घर में, उसको पीस मील फैशन में कर रहे थे, धीरे धीरे कर रहे थे, टुकड़े टुकड़ों में कर रहे थे, मतलब पूरा एक साथ नहीं कर रहे थे, पहले ये वाला पार्ट कर लिया, फिर ये कर लिया, फिर ये कर लिया, ऐसे कर रहे थे। अगला वर्ड है rudiment, again very important. Rudiment तो एग्जाम में नहीं आता, इसका एडजेक्टिव फॉर्म एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है, and that is rudimentary. Rudimentary इसका क्या है? एडजेक्टिव फॉर्म है, इसका मीनिंग क्या होता है? बेसिक। या पहले मुझे रूडिमेंट्री डिटेल्स बताओ, मतलब पहले मुझे बेसिक चीजें बताओ। तो रूडिमेंट्री का मीनिंग क्या हो गया? सबसे बेसिक चीज, सबसे फंडामेंटल चीज। हम इंग्लिश को रूडिमेंट्री लेवल से एडवांस लेवल तक पढ़ेंगे, मतलब बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक पढ़ेंगे। तो रूडिमेंट्स उसका क्या हो गया? नाउन फॉर्म हो गया। तो the first principles of a subject, मतलब किसी भी सब्जेक्ट का basic, basic fundamentals, essentials. Antonyms क्या हो गए? डिटेल्स हो गई, कॉम्प्लेक्सिटीज, इंट्रिकेसीज मींस कॉम्प्लेक्सिटीज, इंट्रिकेट है इसका एडजेक्टिव फॉर्म बहुत बार एग्जाम में आया है फिर से, इंट्रिकेट। कोई चीज इंट्रिकेट है इसका मतलब वो चीज कैसी है? कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लेक्स है। तो मैथमेटिक्स के बेसिक्स को समझना जरूरी है एडवांस स्टडी के लिए, किसी भी चीज के बेसिक्स को समझना जरूरी होता है एडवांस्ड पार्ट के लिए। अच्छा, प्रिंसिपल आ गया है तो दो शब्द देख ही लेते हैं भाई। तो पहला शब्द है प्रिंसिपल और दूसरा शब्द है प्रिंसिपल, दोनों में मुझे डिफरेंस बता दो जल्दी से। So the first word is principle and the second word is principal. What is the difference? Principal means main, इसको नाउन की तरह भी यूज कर लेते हो, एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हो। प्रिंसिपल मीन्स आपके रूल्स, आपके बिलीफ्स, आपके सिद्धांत, वो क्या है? बिलीफ्स, वो है प्रिंसिपल्स। इसको सिर्फ आप नाउन की तरह ही यूज करते हो। तो principle is main and principal is your rules, beliefs. Idioms पे आते हैं। पहला है राइडिंग अ हाई हॉर्स। जब आप बहुत हाई, हाई का मीनिंग क्या होता है? वो हॉर्स जो बहुत ऊपर तक उछल रहा है, मतलब बहुत गुस्से में। तो if you are riding a high horse, इसका मीनिंग क्या हो गया? भाई आपको बड़ा गुस्सा आ रहा है। To start talking angrily about something, आपको बड़ा गुस्सा आ गया, बड़े गुस्से में आपने किसी के बारे में बात करना स्टार्ट कर दिया, means you are riding a high horse. Dark horse, dark horse means पहले हॉर्स की रेस हुआ करती थी, अब भी होती है। तो डार्क हॉर्स किसको बोलते थे? ये जीतेगा नहीं, और फिर क्या होता था, वो अचानक से जीत जाता था। तो dark horse means an expected winner, unexpected winner, आपको लग ही नहीं रहा था कि दूर दूर तक ये जीतेगा और लास्ट में वो जीत गया। A dark horse. Dog days, gone are the dog days. अब तो मानसून आ गया है, तो डॉग डेज का मतलब क्या होता है? सबसे गर्मी वाले दिन, the hottest days of the summer are what? Dog days. आज एनिमल्स वाले इडियम्स कर रहे हैं हम।
अगला है black sheep. Black sheep means ऐसा इंसान जिसने अपने परिवार के लिए बहुत जो अपने परिवार के लिए बहुत कलंकित साबित हुआ है। Black sheep a disfavoured और disreputable member of a group, जिसने कलंकित कर दिया पूरे परिवार को, पूरे अपने ग्रुप को, उसको क्या बोलते हैं? Black sheep. Last is thinking outside the box. अब ना नॉर्मल चीजें करने से काम नहीं चलेगा, इतना कंपटीशन है, इतनी चीजें हैं, you have to think outside the box. मतलब कुछ तो इनोवेशन लाना पड़ेगा, कुछ तो डिफरेंटली सोचना पड़ेगा। Thinking out of the box means you will have to bring some kind of innovation, you will have to think differently.